Science and education world में आपका स्वागत है दोस्तों। दोस्तों मैं आशुतोष व्यास आज आपके लिए लेकर आया हूँ reet level 2 की आंसर की। दोस्तों हम इसमें साइंस और मैथ्स के आंसर की, की चर्चा करेंगे और मैथ्स के क्वेश्चंस को ट्रिक से कैसे सॉल्व करें इस पर भी चर्चा करेंगे ताकि आगामी एग्जाम्स में आपको हेल्प मिल सके। तो दोस्तों चलते हैं बिना देर किए सीधे साइंस पेपर पर। तो दोस्तों यहाँ पे जो 91 या हम कहें कि जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो ये है कि इसमें x की घात चार माइनस एक्स माइनस वाई का होल फोर का गुणनखंड क्या है। तो दोस्तों इसमें जो गुणनखंड होगा वो होगा आंसर फर्स्ट। ठीक है दोस्तों, तो अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 92 पर। क्वेश्चन नंबर 92 है दोस्तों कि दो संख्याओं का योग 22 है और उनके वर्गों का योग 404 है, तो उन संख्याओं का गुणनखंड क्या है, गुणनफल क्या है। तो दोस्तों हम यहाँ पे ऑप्शन मेथड का यूज करेंगे। ऑप्शन मेथड मतलब इन ऑप्शन से ही इसको सोल्व करेंगे। देखो पहले तो हम क्या गौर करेंगे कि यहाँ पे जो ये वर्ग की बात कर रहा है कि वर्ग 404 है, तो देखो अगर हम यहाँ पे 44 देखें या 80 और 36 और 40, तो दोस्तों अगर हम 404 की बात करें तो इन संख्याओं के आसपास में जो भी संख्याएं हैं उनको अगर हम देखें तो इसमें जो संख्या आएगी वो आएगी 20, क्योंकि 20 का दोस्तों यहाँ पे होता है 400 और उसके बाद अब बचे 4, यानी दो ऐसी संख्या है जिसका वर्ग 4 होता है। तो अब इनका जो 404 होगा और अगर हम 20 और 2 को मल्टीपल करें तो यहाँ पे इसका आंसर 40 होगा, यानी यहाँ पे आंसर डी इसका सही राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 93 की वो न्यूनतम संख्या जिसे 1800 गुणा करने पर एक पूर्ण घन संख्या प्राप्त हो के अंकों का योग क्या। तो दोस्तों देखो इसको ऐसे सोल्व करते हैं कि सबसे पहले हम 1800 के क्या कर देंगे, गुणनखंड कर देंगे। तो देखो 1800 के गुणनखंड होते हैं दोस्तों कि 10 इंटू दस इंटू नौ। अब हम इनके करेंगे तो दो इंटू पाँच इंटू दो इंटू पाँच इंटू तीन इंटू तीन, ठीक है। और यहाँ पे एक और दो है ना, वो तो ये वापस दो, यानी यहाँ पे तीन कितने, यहाँ पर दो कितनी बार आ रहे हैं, तीन बार इंटू पाँच स्क्वायर और तीन का स्क्वायर। अब यहाँ पे हम स्क्वायर स्क्वायर को ले लेंगे, यानी फाइव इंटू तीन बराबर पंद्रह और वन प्लस फाइव बराबर सिक्स। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा बी। ओके दोस्तों, अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि कोई धन साधारण ब्याज की एक विशेष दर पे अपने का इकतालीस बटा चालीस हो जाता है तो ब्याज की वार्षिक दर क्या है? तो देखो दोस्तों, यहाँ पे हमेशा ध्यान रखें कि जब भी आपको जो धन है वो अगर आपको यहाँ पे भिन्न में मिले तो आपको क्या करना है कि जब वो भिन्न में मिले तो यहाँ पर जो नीचे जो ऊपर वाला है वो मिश्र धन होता है और जो नीचे होता है वो मूलधन होता है। तो उस हिसाब से यहाँ पे हमारा जो राशि में ब्याज है वो एक हो गया। तो आई बराबर पी आर टी हंड्रेड। अब अपने को यहाँ पे क्या करनी है, दर यानी आर, तो ये हो जाएगा I upon P into T into hundred. तो यहाँ पे टी है, आई है यहाँ पर एक, हंड्रेड और पी है यहाँ पे चालीस इंटू ये वन फोर है तो वन यहाँ रह जाएगा और ऊपर चला जाएगा, ये कट गया दस बार और ये जीरो, यानी यहाँ पे हमारा आंसर आ रहा है दस परसेंट। तो हमारा आंसर होगा सी। ऐसे हम इसको दोस्तों शॉर्ट ट्रिक से सोल्व कर सकते हैं। जब भी भिन्न में आए तो आपको याद रखना है कि ऊपर वाला हमेशा मिश्र धन होता है यानी, और जो नीचे होता है जो अंश है वो चालीस हमेशा ही क्या रहेगा, यहाँ पे मूलधन रहेगा। अब हम चलते हैं इसके नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, दस परसेंट वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज पर दो हज़ार कितने वर्ष में दो हज़ार चार सौ बीस रुपये हो जाएगा। दोस्तों एक बात हमेशा याद रखिए, यहाँ पे दस परसेंट वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर की बात कर रहा है, तो इसको भी ट्रिक से, से सोल्व कर सकते हैं कि अगर हम मान लें कि यहाँ पे जो ये ब्याज लग रहा है वो चक्रवृद्धि ना होके साधारण ब्याज है, तो उस हिसाब से दोस्तों यहाँ पे दो हज़ार के दो सौ रुपये पर वर्ष और दूसरे दो, दो सौ भी चार सौ, ठीक है, चीज आप ध्यान से समझना। अब आपको पता है कि अगर चक्रवृद्धि ब्याज लगेगा तो फर्स्ट साल में तो लगेगा नहीं, दूसरे साल लगेगा। और चक्रवृद्धि ब्याज क्या होता है कि मूलधन पर भी लगता है और जो हमें ब्याज मिलता है फर्स्ट साल का उस पर भी लगता है। तो यहाँ पर जो दो सौ है यानी इस दो सौ पे लगेगा तो दो सौ का दस कित-, कितना हो गया भाई, ये लो, यानी बीस रुपये, यानी उस हिसाब से यानी ये दो वर्ष का क्या है चक्रवृद्धि ब्याज है जो चार सौ बीस रुपये बन रहा है। इस ट्रिक से हम सोल्व कर सकते हैं, ठीक है। अब हम चल रहे हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि यदि सात वस्तुओं का विक्रय मूल्य छह वस्तुओं के क्रय मूल्य के बराबर हो तो कितने प्रतिशत हानि होती। तो दोस्तों अगर इस क्वेश्चन को आप सोल्व करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप परसेंटेज को हमेशा भिन्न में याद रखें। जैसे यहाँ पे अगर हम दस परसेंट की बात करें तो वो एक बटा दस होता है, जो बीस परसेंट होता है वो एक बटा पाँच होता है। उसी प्रकार एक बटा सात यहाँ पे चौदह सही दो बटा सात परसेंट और एक बटा छः यहाँ पे सोलह सहित एक बटा दो परसेंट सॉरी तीन परसेंट होता है। यानी ऐसे आप इसको अगर ट्रिक से याद रखोगे ना तो आपको क्या रहेगी कि ये चीज़ आपको यहाँ पे आसानी से याद रहेगी। तो अब देखो यहाँ पे ये कह रहा है कि सात वस्तुओं का विक्रय मूल्य छह वस्तुओं के क्रय मूल्य। जब भी ऐसा क्वेश्चन आए तो इनका अंतर आपको लिखना है और नीचे जितनी वस्तु है उतना लिख के उसको हंड्रेड से गुणा करना है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, वन अपॉन सेवन है। ध्यान रखें यहाँ पे विक्रय को नीचे रखना क्योंकि विक्रय को ये बराबर बता रहा है, यानी ये क्रय मूल्य यहाँ पे ये एक एक्शन के रूप में है। तो यहाँ पे वन अपॉन सेवन मैंने कहा कि चौदह से दो बटा सात परसेंट होता है, तो यहाँ पे हमारा आंसर बी सही होगा। देखो हम ट्रिक से सोल्व कर सकते हैं, ठीक है। अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि एक थैले में बीस रुपये, दस रुपये, पाँच रुपये के नोट है, तो यदि थैले में कुल धन दो सौ एक हजार रुपये हो तो पांच के नोटों की संख्या क्या होगी। दोस्तों देखो हमें यहाँ पे जो अनुपात दिया गया है वो अनुपात हमें दिया गया है इनकी संख्याओं का, जबकि हमें यहाँ पे क्या दे दिया है जो धन कितना है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे कि हम इनको भी धन में परिवर्तित करेंगे, यानी अगर हम दस बीस रुपए के तीन तीन नोट है यानी वो साठ रुपये हैं, यहाँ पे ये चालीस रुपये हैं, यहाँ पे ये पच्चीस रुपये हैं। अब हम इनको क्या करेंगे, जोड़ेंगे और किसके बराबर रखेंगे, एक हज़ार के, ठीक है। यहाँ पे हो गया एक सौ पच्चीस इंटू एक हज़ार, ठीक है, यानी ये कट गया यहाँ पे लगभग चार आठ बार, ठीक है, आठ बार। अब इस आठ को हम क्या करेंगे, इन प्रत्येक संख्या से गुणा करेंगे तो ये हो गई चालीस, बत्तीस और चौबीस, यानी यहाँ पे कितनी है उनकी संख्या, चालीस। ओके, अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यदि किसी भिन्न के अंश और हर का योग पचपन है तो भिन्न का मान तीन बटा आठ है। तो अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, यानी कि यहाँ पे ये जो भिन्न दे रखी है उनका इन्होंने क्या किया, इसको सिंप्लीफिकेशन या सरलीकरण कर रखा था। हम भी इनका सरलीकरण करके देखते हैं। पहले अपन योग पे मत जाओ, सरलीकरण करो कि क्या तीन बटा आठ आता है, तो ये पाँच से कटेगा, तो ये पाँच से कटने पर यह आएगा चार बटा सात, यह आ जाएगा एक बटा दस और यह आ जाएगा दस बटा पंद्रह, यानी कि दो बटा तीन। अब देखो क्या इनके योग, क्या सबसे पहले देखो क्या है तीन बटा आठ आ रहा है, अगर तीन बटा आठ नहीं उसके बाद देखो क्या इनके योग पचपन है, देखो बीस पचपन, ये भी पचपन, ये भी पचपन, लेकिन ये तीन बटा आठ नहीं आ रहा, यानी ये सही तरीके से पंद्रह बटा चालीस होना चाहिए था तभी ये आता, यानी यहाँ पे इसका आंसर होगा इनमें से कोई भी नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यदि एक तिरछी रेखा दो समांतर रेखाओं को प्रतिच्छेद करे तो संगत कोणों का प्रत्येक युग्म क्या होगा। देखो ये दो समांतर रेखाएं, ये लो ये दो समांतर, और अगर इनको काटे तो वो एकांतर कोण वाली स्थिति बन जाती है, और एकांतर कोण में क्या होता है, सभी संगत कोणों का योग बराबर होता है, सॉरी सभी संगत कोण एक दूसरे के बराबर होते हैं। जैसे ये इसके बराबर होगा, ये इसके, ये इसके और ये इसके, ये इसके, ये इसके, यानी जिसके सम्मुख कोण है जो अपने कहना सामने वाले वो क्या होते हैं, बराबर होते हैं। अब अपना जो हंड्रेडवा क्वेश्चन है वो है कि समकोण त्रिभुज में सबसे भुजा लंबी भुजा क्या कहलाती है, तो समकोण त्रिभुज में सबसे लंबी भुजा कर्ण होती है, ठीक है।
ये एक थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, या अपनों को ये चीज़ें याद रखने वाली, इसमें कोई ट्रिक नहीं चलती। अब देखो यहाँ पे ये कह रहा है कि दिए गए चित्र में पी एस क्यू आर हो तो क्यू पी एस का मान क्या। दोस्तों यहाँ पे वही तिर्यक या जो हम कहें कि एकांतर कोण वाली पोजीशन बन रही है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि अपने को पता है कि एक त्रिभुज जो होता है उसके सारे कोणों का मान 180 होता है। तो यानी हम यहाँ पे करेंगे two x five x plus three x, यानी ये हो गया 180, इनका मान हो गया दस एक्स बराबर एक सौ अस्सी, तो एक्स बराबर अठारह, यानी कि अठारह। तो उस हिसाब से इसका मान हो गया एक्स, तो फाइव एक्स का मान क्या हो गया भाई, पाँच से करो, ये हो गया नब्बे, ये हो गया चौवन, ये हो गया छत्तीस। अब देखो अब इनको भी आप तीरे के हिसाब से चलो तो आमने सामने देखो थोड़ा सा बढ़ाओ और इसको भी थोड़ा सा ऐसे बढ़ा दो। यहाँ पे क्या हो जाएगा भाई, ये इसके सामने वाला क्या हो जाएगा छत्तीस, और तो इधर इसका मतलब ये हो जाएगा चौपन, तो यहाँ पे ये हो जाएगा छत्तीस, तो ये हो जाएगा वापस आपके नब्बे डिग्री। तो इसका सही आंसर होगा आपके नब्बे डिग्री। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पंचभुज के सभी अंतःकोणों का योग क्या होता है। दोस्तों पंचभुज के सभी अंतःकोणों का योग 540 होता है, तो इसका आंसर 540 है। एक वृत्त की लंबाई 6 सेंटीमीटर है, पी कोई बिंदु है तो केंद्र बिंदु से 10 सेंटीमीटर दूर है, पी से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखा की लंबाई क्या होगी। देखो दोस्तों इसे कैसे सोल्व करते हैं वो भी हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो देखो यह आपका कोई वृत्त है, ठीक है, और इसकी यहाँ पे ये त्रिज्या ये लो, त्रिज्या क्या है टोटल ये 10 है त्रिज्या समेत, और ये इसकी एक स्पर्श रेखा खींची। अब दोस्तों याद रखें कि स्पर्श रेखा से यहाँ से जो कोण बनेगा ये वाला, ये हमेशा नब्बे डिग्री होगा, उस हिसाब से ये हो गया छः, और ये जो होगा ये क्या होगा, ये दोस्तों आधार है, ये दोस्तों क्या है यहाँ पे विकर्ण है, और ये यहाँ पे लंब हो जाएगा, और ये हो जाएगा यहाँ पे, क्योंकि ये कोण यहाँ पे नहीं बनेगा दोस्तों, यहाँ पे बनेगा, सॉरी यहाँ पे बनेगा, तो ये हो जाएगा इसका लंब, ये आधार और ये कर्ण, तो कर्ण स्क्वायर माइनस आधार स्क्वायर, यानी भी यहाँ पे हो जाए सौ माइनस छत्तीस बराबर चौंसठ, तो चौंसठ का बराबर वर्गमूल हो गया आठ, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका आंसर आठ। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक समकोण त्रिभुज में यदि इसकी भुजाएं 15 सेंटीमीटर 8 सेंटीमीटर एक दूसरे के लंबवत हो तो इसका परिमाप क्या होगा। देखो दोस्तों ये समकोण त्रिभुज की बात कर रहा है, तो सबसे पहले ये कह रहा है इसकी भुजाएं 15 सेंटीमीटर 8 सेंटीमीटर लंबवत है, तो दोस्तों याद रखें कि आधार और लंब एक दूसरे के ऐसे लंबवत होते हैं। तो मान लो मान लो इसको 8 मान लो, इसको 15 मान लो, तो ये वाली भुजा कितनी होगी, यानी कर्ण कितना होगा, तो कर्ण होगा यहाँ पे 15 स्क्वायर प्लस 8 का स्क्वायर बराबर हो गया 225 प्लस चौंसठ यानी ये हो गया 289, तो 289 होता है 17 का। अब दोस्तों यहाँ पे कर्ण मिल गया अपने को 17 का, तो अब परिमाप का मतलब इन तीनों भुजाओं का योग, तो 17, 15 और 8 ये बराबर हो गया 40, यानी इसका आंसर हो गया 40 सेंटीमीटर। अब दोस्तों क्वेश्चन नंबर 105, क्वेश्चन नंबर 105 क्या है कि अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1 2 3 4 और एन संख्याओं का समांतर माध्य क्या होगा। तो देखो दोस्तों अपने को पता है कि समांतर माध्य या औसत दोनों एक ही चीज है। औसत होता है संख्याओं का योग बटा बटा संख्या, यानी इन जो संख्याओं का योग। अब संख्याओं का योग जब 1 2 3 4 होता है हम उसको ऐसे शो करते हैं N N plus one upon two, और संख्याएं कितनी यहाँ एन, ये एन, तो एन से एन कट गया, यानी क्या बचा N plus one upon two, तो यहाँ पर आंसर होगा बी। अब दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी वर्ग की ऊपरी सीमा तथा निम्न सीमा का अंतर क्या कहलाता है। तो वर्ग की ऊपरी सीमा, जैसे मान लो मैं कहूँ कि जैसे कोई वर्ग है तो जैसे वो है 10 से 20, तो यानी ये इन दो इन दोनों का अंतराल है वो क्या कहलाएगा, तो उसको हम दोस्तों बोलते हैं वर्ग माप या क्लास साइज, वर्ग माप या क्लास साइज। तो यहाँ पे है दोस्तों वर्ग माप। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि मूल बिंदु के निर्देशांक क्या है। दोस्तों मूल बिंदु मतलब जब हम इस प्रकार से इसको प्लस प्लस ये होगा प्लस और माइनस, और ये होगा माइनस माइनस, ये होगा प्लस माइनस, ऐसे चार चतुर्थांकों में जब हम ग्राफ को बांटते हैं तो यहाँ पे दोस्तों जो होता है मूल बिंदु वो होता है जीरो और जीरो, यानी मूल बिंदु के कोई भी ना तो वो धनायनिक होता है ना ऋणायनिक होता है, उसके जो हमेशा ही मूल बिंदु के जीरो जीरो निर्देशांक होते हैं, यानी यहाँ पे आंसर होगा डी। यदि एक पासा एक बार उछाला जाता है तो छह से बड़ी संख्या आने की प्रायिकता क्या है। दोस्तों देखो सबसे पहले तो इस ये जो क्वेश्चन है ये कॉमन सेंस से सोल्व हो जाएगा, यहाँ पे हमें कोई भी प्रायिकता के जो सूत्र उसको लगाने की यहाँ पे इतनी जरूरत नहीं है। देखो कैसे, अगर यहाँ पे दो पासे होते तो फिर भी हमको सोचते, ये बोल रहा है कि एक पासा और पासा पासे के दोस्तों जो लास्ट डिजिट ही छः होती, यानी छः से अधिक आने की प्रायिकता जीरो है, क्योंकि छः से अधिक एक पासे में नंबर नहीं आ पाएंगे क्योंकि वो लास्ट ही उसमें डिजिट कितनी होती है छः, इसलिए इसका आंसर होगा जीरो। अब ये कह रहा है कि निम्न में से कौन सा गणित कथन की प्रकृति से संबंधित नहीं है। देखो गणित में संख्याओं, स्थानों, मापनों आदि का अध्ययन किया जाता है, सही है ये भी ठीक है। यहाँ पे हमें असत्य कथन को ढूंढना है, ऐसा मान लो, ये भी सही है। प्रकृति अपनी भाषा पर, ये भी सही है। गणित का ज्ञान तार्किक तार्किक नहीं होता दोस्तों, क्योंकि यार लॉजिक नहीं चलता गणित में, लॉजिक नहीं, गणित में फॉर्मूले या उनके जो प्रतिसूत्र है ये उससे सोल्व होते हैं, तार्किकता से नहीं होते, इसलिए यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा सी।
और दोस्तों अब यहाँ पे कुछ वैज्ञानिकों के कथन दे रखे हैं, तो उसमें सबसे पहला कथन है कि गणित वह भाषा है जिसमें परमेश्वर ने संपूर्ण जगत या ब्रह्मांड को लिख दिया है। यह कथन दोस्तों गैलीलियो गैलीली का है। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। वैसे ही नेपोलियन के अनुसार गणित की उन्नति तथा वृद्धि देश की संपन्नता से संबंधित है, तो ये गणित के सामाजिक मूल्य को दर्शाती है। और ये क्वेश्चन दोस्तों REET 2017 में भी पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि गणित सार संग्रह नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो गणित सार संग्रह जो पुस्तक है वो महावीराचार्य ने लिखी। ठीक है, अब दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस विधि में विशिष्ट से सामान्य की ओर जाते हुए हम गणितों में सूत्र की रचना कर। देखो विशिष्ट से सामान्य की ओर यानी उदाहरण देंगे, उसके बाद हम उसकी परिभाषा देंगे, तो ये विधि दोस्तों आगमन विधि होती है। निम्नलिखित में से किसका ज्ञान चित्रकला में सर्वाधिक सहायक है? तो दोस्तों रेखा गणित या जो जियोमेट्री है वो चित्रकला में सर्वाधिक सहायक होती है। अब चलते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सी मूल्यांकन प्रविधि नहीं है, यानी जो मूल्यांकन विधि होती है दोस्तों उसमें साक्षात्कार, प्रश्नावली और जो चेक लिस्ट है इसका प्रयोग किया जाता है, लेकिन प्रिपरेशन का उसमें उपयोग नहीं होता है। तो यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा बी। अब है मूल्यांकन प्रवृत्ति संबंधित होती है, तो मूल्यांकन जो प्रवृत्ति है वो शिक्षण उद्देश्य से भी होती है, अधिगम अनुभव से और मूल्यांकन प्रवृत्ति से, और यानी कि इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों इन सभी से।